बड़ों को प्रणाम, बच्चों को प्यार, आप सबको नमस्कार। जय हिंद साथियों, मैं आर के नायक आप सभी का हार्दिक स्वागत करता हूं, अभिनंदन करता हूं भारतीय राजव्यवस्था की इस वीडियो क्लास सीरीज में। आज साथियों हम भारतीय संविधान से संबंधित कुछ महत्वपूर्ण जानकारी लेंगे जो कि साथियों भारत सरकार अधिनियम 1935 से संबंधित होगी। अब साथियों भारत सरकार अधिनियम 1935 से संबंधित जुड़ी हुई संपूर्ण जानकारी आपको इस वीडियो में मिलने वाली है। बाकी साथियों अगर आपको भारतीय संविधान से संबंधित किसी भी प्रकार की महत्वपूर्ण जानकारी, चाहे वो वीडियो देखने के रूप में हो, तो आप प्लेलिस्ट को विजिट करें। पीडीएफ डाउनलोड करने के लिए साथियों वो भी आप हमारे Telegram Channel और WhatsApp Group से जुड़ सकते हो। आज साथियों हम भारतीय संविधान से संबंधित जितने भी एग्जाम होते हैं इंडिया के अंदर, और उनमें अगर सिलेबस में Indian Polity है, भारतीय संविधान है, तो साथियों आपके लिए ये वीडियो सीरीज बहुत ही महत्वपूर्ण साबित होगी, जिसके अंतर्गत साथियों हम भारतीय संविधान से संबंधित जुड़ी हुई संपूर्ण जानकारी आपको देंगे। और बाकी साथियों इसके साथ ही आपको जो यहाँ पर पुस्तकें आप देख पा रहे हो और ऊपर जो नोट्स बना रखे मैंने, उन सब की पीडीएफ अगर आपको प्राप्त करनी है, इन पुस्तकों का रिव्यू भी आपको प्लेलिस्ट में मिल जाएगा इसी चैनल की, तो वहां से जाकर देख लीजिए। आपको जो प्लेलिस्ट चाहिए या जो भी पुस्तक का पीडीएफ चाहिए रिवीजन के लिए तो आपको मिल जाएगा। तो साथियों अब हम शुरू करते हैं भारतीय संविधान से संबंधित जुड़ी हुई कुछ महत्वपूर्ण जानकारी। इससे पहले साथियों ये जो आप पीडीएफ देख पा रहे हो पीपीटी के रूप में, ये जो पीपीटी है ये आपको पीडीएफ के रूप में मैं दे दूंगा। आप हमारे Telegram Channel और WhatsApp Group को जुड़ जाइए या ज्वाइन कर लीजिए, ताकि साथियों भारत के संविधान से संबंधित जुड़ी हुई संपूर्ण जानकारी आपको मिल सके। तो सबसे पहले साथियों आप यहाँ पर जितनी भी पुस्तकें देख रहे हो, चाहे वो किसी भी सब्जेक्ट की हो, अगर उनका पीडीएफ चाहिए तो आप हमारे जो प्लेलिस्ट की वीडियो है उनको देखकर कमेंट करें, ताकि मेरे को भी पता रहे कि आपको किसका पीडीएफ चाहिए। अब साथियों हम भारतीय संविधान से संबंधित जुड़ी हुई कुछ महत्वपूर्ण जानकारी ले लेते हैं। तो सबसे पहले साथियों इससे पहले के जितने भी वीडियो है अगर आपने नहीं देखे हैं तो उन वीडियो को जरूर देख लीजिए, जिसमें संपूर्ण जानकारी दी गई है polity से संबंधित। आज साथियों एक बार फिर से हम भारतीय संविधान यानी Indian Polity से संबंधित ये जो वीडियो होने वाला है हमारा, काफी महत्वपूर्ण जानकारी रहेगी आपके लिए भारतीय राजव्यवस्था से संबंधित, जो कि है भारत सरकार अधिनियम 1935। भारत सरकार अधिनियम 1935 का भारतीय संविधान में क्या महत्व रहा साथियों, ये संपूर्ण जानकारी आपको इसी वीडियो में मिल जाएगी। और भारत सरकार अधिनियम 1935 का महत्व उस समय के हिसाब से देखा जाए तब भी ये बहुत ही महत्वपूर्ण संविधान जो भारत का संविधान बनाया गया था उसमें भारत सरकार अधिनियम 1935 का बहुत ही महत्वपूर्ण रोल रहा है, अहम भूमिका रही है। तो उसके बारे में कुछ महत्वपूर्ण जानकारी लेते हैं जो कि आपके लिए एग्जाम की दृष्टि से महत्वपूर्ण साबित होगी। सबसे पहले साथियों आप यहाँ पर देखिए, 1935 के अधिनियम ने सबसे पहले भारत में संघात्मक सरकार की स्थापना की थी। अब साथियों अगर आपसे एग्जाम में क्वेश्चन पूछा जाए कि वह अधिनियम कौन सा है जिससे संघात्मक सरकार की स्थापना भारत में सबसे पहले हुई, तो साथियों आपका राइट आंसर होगा अधिनियम जो कि 1935 का है इसे। उसके बाद में साथियों वर्ष 1919 के बाद भारत में उत्तरदायित्वपूर्ण शासन की स्थापना के लिए ये दूसरा महत्वपूर्ण प्रयास था। 1919 के बाद अगर देखा जाए तो साथियों ये 1935 उत्तरदायित्वपूर्ण शासन की स्थापना करने के लिए भारत में ये दूसरा सबसे महत्वपूर्ण प्रयास था। और ये प्रयास इतना महत्वपूर्ण था कि आज के समय में भारत के संविधान में अधिनियम 1935 से संबंधित बहुत सारी जानकारी और बहुत सारे अनुच्छेद अधिनियम इसी अधिनियम से लिए गए हैं। उसके बाद साथियों आप यहाँ पर देखेंगे यह एक बहुत लंबा और जटिल अधिनियम है 1935 का। भारत का वर्तमान संवैधानिक ढांचा बहुत कुछ वर्ष 1935 के अधिनियम पर ही आधारित है। अब साथियों वर्तमान समय में भारत के संविधान में 1935 के अधिनियम का क्या महत्व है और कितना मटेरियल यहाँ से लिया गया है संविधान में डायरेक्ट, वो जानकारी आपको इस वीडियो में मिलेगी। तो चलिए एग्जाम की दृष्टि से जो महत्वपूर्ण कुछ प्रावधान है उन्हें हम देख लेते हैं। यहाँ पर सबसे पहले साथियों इस अधिनियम में प्रस्तावित संघ में सभी ब्रिटिश भारतीय प्रांतों एवं मुख्य आयुक्त के प्रांतों का शामिल होना अनिवार्य था, किंतु देशी रियासतें का शामिल होना वैकल्पिक था। यानी यहाँ पर क्या है, वो अपनी स्वेच्छा से अगर चाहे तो शामिल हो सकते हैं, लेकिन जो भारतीय प्रांत जितने भी थे वो और जो मुख्य आयुक्त के प्रांत थे उनका शामिल होना अनिवार्य था। इनमें दो शर्तें थी। पहली शर्त हम बता देते हैं आपको कि रियासत के जो प्रतिनिधियों में न्यूनतम आधे प्रतिनिधि चुने जाने वाली रियासतें संघ में सम्मिलित हो सकती थी या फिर सम्मिलित हो। दूसरी शर्त क्या थी साथियों, रियासतों की कुल जनसंख्या में से आधी जनसंख्या वाली रियासतें संघ में सम्मिलित हो।
अब साथियों यहाँ पर वो रियासतें जो भारत से भिड़ी या उससे संबंधित कुछ महत्वपूर्ण जानकारी हम लेंगे कि भारत स्वतंत्र होने के बाद कौन कौन सी रियासतें ऐसी थी जिन्होंने भारत में शामिल होने से मना कर दिया या फिर उनको किसी दूसरे का ही अच्छा लग रहा था, शामिल होना उसी में चाहते थे। लेकिन साथियों ये तो जो हमारे उस समय के महापुरुष थे, जिसमें डॉक्टर भीमराव अंबेडकर है, सरदार वल्लभ भाई पटेल की बहुत ही महत्वपूर्ण भूमिका रही। तो इन सब के प्रयासों से साथियों यहाँ पर क्या है, इन रियासतों का एकीकरण संभव हो पाया। तो साथियों पूर्व में ब्रिटिश साम्राज्य सन 1919 के अंतर्गत कैसा था, ब्रिटिश भारत और रियासतों में था, संरक्षित प्रदेश भी थे, ब्रिटिश आधिकारिक प्रदेश भी थे, अन्य निर्भर प्रदेश भी थे, जो कि साथियों आप यहाँ पर इस मानचित्र में देख पा रहे हैं। अब साथियों इस प्रकार की जानकारी का पीडीएफ आप हमारे Telegram Channel से डाउनलोड करके रिवीजन करते रहिए। प्रशासन के विषयों को दो भाग में बांट दिया गया था। कौन कौन से दो विषय साथियों, एक तो आपका सुरक्षित और एक है हस्तांतरित। तो यहाँ पर सुरक्षित वाले में अब हम सबसे पहले ये देख लेते हैं कि सुरक्षित विषयों में जो साथियों विदेशी मामले होते थे उनको सुरक्षित रखे गए एक विषय में, जिसमें जनजातीय क्षेत्र, धार्मिक तथा रक्षा से संबंधित मामले थे, जिनका प्रशासन कौन देखभाल कर रहा था साथियों, गवर्नर जनरल को कार्यकारी पार्षदों की सलाह पर करना था। ये कार्यकारी जो पार्षद थे वो केंद्रीय व्यवस्थापिका के प्रति उत्तरदायी नहीं थे। अब साथियों वर्तमान में जैसे लोकसभा, राज्यसभा या प्रधानमंत्री किस के प्रति उत्तरदायी होता है या फिर इससे संबंधित मतलब संपूर्ण जानकारी आपको मिल जाएगी। केंद्रीय विधानसभा या केंद्रीय विधायिका के बारे में जानकारी लेते हैं साथियों। विधानसभा या संघीय विधानसभा जिसमें कितने सदस्य थे, राज्य परिषद कितने सदस्य, मतलब ये इससे संबंधित एक महत्वपूर्ण जानकारी उस समय के हिसाब से ये अभी वर्तमान समय में आपसे नहीं पूछेंगे। सिर्फ आपसे ये पूछे जा सकते हैं कि लोकसभा की संख्या वर्तमान समय में कितनी है, कितने सदस्य है, मनोनीत कितने होते हैं, या मनोनीत होने का जो आधार है वो क्या आधार है या कौन से अनुच्छेद में इसका उल्लेख है। अब साथियों उसके बाद में हस्तांतरित विषयों में वे सभी अन्य विषय शामिल थे। कौन से थे? जो सुरक्षित विषय में शामिल नहीं थे। उसके बाद में साथियों हस्तांतरित विषयों का प्रशासन गवर्नर जनरल को उन मंत्रियों की सलाह से करना था जिनका निर्वाचन व्यवस्थापिका द्वारा होता था। उसके बाद में साथियों ये केंद्रीय व्यवस्थापिका के प्रति उत्तरदायी होते थे तथा अविश्वास प्रस्ताव पारित होने पर इन्हें त्याग पत्र भी देना पड़ता था। अब साथियों अगर लोकसभा में अविश्वास प्रस्ताव पारित हो गया और पास हो गया तो सरकार भी गिर सकती है।
तो उसी प्रकार साथियों वहाँ पर भी इस प्रकार का अविश्वास प्रस्ताव का पारित होना और उनका त्याग पत्र देना, ये पूरी जानकारी आपको यहाँ पर मिल गई। अब साथियों उसके बाद यहाँ पर देखेंगे हम सभी विषय तीन सूचियों में बांटे गए थे। तीन सूची कौन कौन सी थी, सबसे पहले हम देख लेते हैं केंद्रीय सूची जिसमें उनसठ विषय, उसके बाद में राज्य सूची में साथियों चौपन विषय, समवर्ती सूची में छत्तीस विषय, इस प्रकार से बांटे गए थे। अवशिष्ट शक्तियां वाइसराय को ही दी गई थी या फिर इन्हीं के पास में हुआ करती थी। तो साथियों संविधान लागू होने के समय केंद्रीय सूची, समवर्ती सूची और राज्य सूची में कितने विषय थे और वर्तमान समय में कितने हैं साथियों कमेंट करके ज़रूर बताइए। बाकी साथियों आपको इस प्रकार की संपूर्ण जानकारी इसी चैनल पर और इसी वीडियो जो श्रृंखला polity की चल रही है इसमें मिल जाएगी। रिवीजन के लिए पीडीएफ भी मिलेगी आपको। प्रांतों को स्वतंत्र आर्थिक शक्तियां एवं संसाधन दिए गए। उसके बाद में साथियों आप यहाँ पर देखेंगे प्रांतीय जो सरकारें हैं अपनी स्वयं की साख पर धन उधार ले सकती थी, ये भी एक प्रावधान किया गया था। प्रांतों को स्वायत्तता एवं पृथक विधिक पहचान बनाने का अधिकार प्रदान करना था। उसके बाद में साथियों कुछ और महत्वपूर्ण जानकारी जो कि इस अधिनियम से है, जो कि भारत सरकार अधिनियम 1935 के नाम से जाना जाता है, इससे संबंधित लेते हैं वो जानकारी जो एग्जाम की दृष्टि से हमारे लिए फायदेमंद है। तो सबसे पहले साथियों यहाँ पर आप देखिए सांप्रदायिक तथा अन्य वर्गों को पृथक प्रतिनिधित्व दिया गया था। अधिनियम के मतदाता मंडलों का निर्धारण सांप्रदायिक निर्णय तथा पुनः समझौते के अनुसार किया गया था। अब पुनः समझौता क्या था साथियों, उसको भी हम यहाँ पर थोड़ी जानकारी ले लेते हैं क्योंकि उससे संबंधित भी एग्जाम में क्वेश्चन पूछा जा सकता है। तो यहाँ पर साथियों अम्बेड ये जो गांधी जी और अंबेडकर के बीच में पूना पैक्ट हुआ था। अगस्त 1932 में ब्रिटिश सरकार ने दलितों को दो वोट का अधिकार दिया था और उसके बाद में अंग्रेजों के इस फैसले के खिलाफ गांधी जी ने अमरण अनशन पर बैठ गए थे। और उसके बाद में साथियों 24 सितंबर 1932 में पुणे में क्या हुआ, यवर जो यरवदा जेल थी उस जेल में गांधी अंबेडकर के बीच में इसे ख़त्म करने के लिए एक समझौता हुआ था। क्या, जो गांधी जी ने अपना अमरण अनशन प्रारंभ किया गया था उस पर क्या हुआ साथियों, अंबेडकर साहब और गांधी जी महोदय के बीच में एक समझौता हो गया और उसी समझौते को हम पूना पैक्ट या पूना समझौते के नाम से जानते हैं। उसके बाद में साथियों आप यहाँ पर देखेंगे कि सभी सदस्यों का निर्वाचन सीधे तौर पर होता था और मताधिकार में वृद्धि की गई।
पुरुषों के समान महिलाओं को भी मताधिकार प्रदान किया गया। सभी प्रांतीय विषयों का संचालन मंत्रियों द्वारा किया जाता था। ये मंत्री एक प्रमुख मुख्यमंत्री के अधीन कार्य करते थे। ये साथियों संपूर्ण जानकारी आपको मिली है पुनः से लेकर के यहाँ तक, जो कि साथियों आपका है भारत सरकार अधिनियम 1935 से संबंधित। आशा करता हूँ साथियों जानकारी आपको अच्छी लग रही होगी। अगर अच्छी लग रही है तो इस वीडियो को अभी लाइक कर सकते हो। तो साथियों अब यहाँ पर देख लेते हैं हम, मंत्री अपने विभाग के प्रति जवाबदेही होते थे। किसी मामले में दोषी पाए जाने पर व्यवस्थापिका में उनके खिलाफ महाअभियोग चलाया जा सकता था। उसके बाद में साथियों यहाँ पर प्रांतों में द्वैध शासन समाप्त कर दिया गया तथा उन्हें स्वतंत्र और स्वशासन का अधिकार दिया गया। इसके बाद भी गवर्नर के विशेष अधिकार अभी भी बने रहे। उसके बाद में साथियों यहाँ पर क्या होता है, प्रांतों में द्वैध शासन है उसको समाप्त कर दिया जाता है। आपसे एग्जाम में क्वेश्चन पूछा जाएगा कि द्वैध शासन भारत में जो प्रांतें थी उन प्रांतों में द्वैध शासन समाप्त किस अधिनियम के अंतर्गत किया गया या किसके द्वारा किया गया, तो साथियों आपका राइट आंसर होना चाहिए 1935 का भारत सरकार अधिनियम। उसके बाद में साथियों आप यहाँ पर देखेंगे स्वतंत्रता का जो अधिकार है, स्वशासन का अधिकार है वो भी दिया गया और गवर्नर जनरल का जो अधिकार था, विशेष अधिकार, वो अभी भी बना रहा वैसे का वैसे। केंद्र में द्वैध शासन की स्थापना की गई। अब साथियों केंद्र में क्या है, यहाँ पर द्वैध शासन की स्थापना हो जाती है। उसके बाद में साथियों यहाँ पर संघीय न्यायालय, जिसको हम फेडरल कोर्ट कहते हैं, उन्नीस सौ सैंतीस में संघीय बैंक, रिजर्व बैंक जिसको हम आरबीआई कहते हैं, की स्थापना की गई। तो साथियों ये आपके लिए काफ़ी महत्वपूर्ण जानकारी है इस अधिनियम से संबंधित। अब साथियों लोक सेवा आयोग से संबंधित कुछ महत्वपूर्ण जानकारी लेते हैं। पब्लिक सर्विस कमीशन आर्टिकल 315 से 323 तक इसका उल्लेख आपको भारतीय संविधान में मिलेगा, जिसमें संघ लोक सेवा आयोग यूपीएससी, राज्य लोक सेवा आयोग जो स्टेट पीसीएस होता है उससे संबंधित है, और उसके बाद में साथियों संयुक्त लोक सेवा आयोग। ये पूरी जानकारी आपको इसी वीडियो श्रृंखला में मिलेगी। अब यूपीएससी किस किस की भर्ती करवाती है, आप किस एग्जाम की तैयारी कर रहे हो, वो पूरी जानकारी आपको मिल जाएगी। उसके बाद में साथियों आप यहाँ पर देखिए, संघ लोक सेवा आयोग, प्रांतीय लोक सेवा आयोग व दो या इससे अधिक राज्यों के लिए संयुक्त लोक सेवा आयोग का गठन किया गया। उसके बाद में साथियों ब्रिटिश संसद की सर्वोच्चता बनी रही। उस समय भी क्या है, ब्रिटिश संसद की जो सर्वोच्चता है वो बनी रही एवं भारतीय परिषद का अंत कर दिया गया।
उसके बाद में साथियों बर्मा, बरार और अंदन को भारत से अलग कर दिया गया। अब साथियों यहाँ पर आप देखेंगे एक तो बर्मा है और एक यहाँ पर कुछ ऐसे पार्ट थे जो इंडिया में थे, लेकिन उस समय क्या है उनको अलग कर दिया गया था। तो साथियों भारत सरकार अधिनियम 1935 अधिनियम में जो प्रावधान है उनमें से आप यहाँ पर देखेंगे जो संघ बनाने की योजना को पूरा नहीं किया जा सका, फिर भी इस अधिनियम के कई सारे प्रावधान लागू हो गए और उसके बाद में जो आज भी भारतीय शासन व्यवस्था का आधार बने हुए हैं। यानी साथियों आज भी वर्तमान समय में अगर भारतीय संविधान का आधार अगर बन सकते हैं ये अधिनियम के कुछ प्रावधान, तो इसका मतलब है 1935 का अधिनियम आपके लिए एग्जाम की दृष्टि से बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण साबित होगा, क्योंकि एग्जाम में इससे संबंधित क्वेश्चन पूछा जा सकता है। तो उसके बाद में साथियों यहाँ पर आप देखेंगे तो और एक बात आप सभी को पता भी होगी कि हमारा संविधान जो कि भारत शासन अधिनियम 1935 को आधार बनाकर चला है, यानी आपको ये पता होना चाहिए कि भारतीय संविधान का जो प्रमुख आधार है वो भारत सरकार अधिनियम 1935 है। अब साथियों मिनी संविधान के नाम से किस अधिनियम को जानते हैं या लघु संविधान के नाम से किसे जानते हैं, वो आप कमेंट करके जरूर बताइए। अब साथियों यहाँ पर हम देख लेते हैं गवर्नर प्रांतों में ताज का मनोनीत प्रतिनिधि होता था, जो महामहिम ताज क्राउन की ओर से समस्त कार्यों का संचालन एवं नियंत्रण करता था। यदि गवर्नर ये अनुभव करे कि प्रांत का प्रशासन संविधान के उपबंधों के अनुसार नहीं चल रहा है, तो साथियों उनमें क्या कर सकते थे, प्रशासन का अधिकार वह अपने हाथों में ले सकता था। तो ये साथियों इससे संबंधित एक बहुत ही महत्वपूर्ण जानकारी है। अगर वर्तमान समय में भी साथियों जैसे मान लो राष्ट्रपति को लगता है कि किसी भी राज्य में या प्रधानमंत्री को या फिर हमारी संसद को लगता है कि इस राज्य के अंदर कानून व्यवस्था सही तरीके से नहीं संचालित हो रही है, तब वहां पर क्या किया जाता है साथियों, राष्ट्रपति शासन लगा दिया जाता है और वहां के सारे पावर सेंटर में यानी राष्ट्रपति के पास आ जाते हैं, केंद्र सरकार के पास। तो साथियों सबसे ज्यादा बार राष्ट्रपति शासन भारत में किस राज्य में लगाया गया, सबसे पहले भारत में कब राष्ट्रपति शासन लगाया गया, ये आप कमेंट करके बताइए। बाकी साथियों आपको इसकी पीडीएफ जरूर मिल जाएगी जिसमें रिवीजन के लिए आपको काफ़ी फायदेमंद साबित होगी। संघीय विधान मंडल के बारे में जानकारी लेते हैं। संघीय विधान मंडल द्विसदनीय थी। अब साथियों आपको कमेंट करके ये बताना है कि भारत में वर्तमान समय में ऐसे कितने राज्य हैं जहां पर विधानमंडल ये द्विसदनीय है, तो वो आप कमेंट करके जरूर बताइए। इसमें उच्च सदन कौन सा है, निम्न सदन कौन सा है। अब राज्य परिषद है उसको हम उच्च परिषद कहते हैं या उच्च सदन कहते हैं, तथा संघीय सभा जो होती है उसे निम्न सदन या निम्न सभा कहते हैं। उसके बाद में साथियों आप देखेंगे इस प्रकार का प्रावधान किया गया था। ये एक बहुत ही अजीब व्यवस्था थी और साधारणतः साथियों यहाँ पर आप देखेंगे तो प्रचलन में विपरीत इससे उच्च सदन के सदस्यों का चुनाव सीधे मतदाताओं के द्वारा होता था। और वर्तमान समय में उच्च सदन कौन सा है, निम्न सदन कौन सा है, आप कमेंट करके बताइए, लोकसभा और राज्य में सभा में से। उसके बाद में साथियों निम्न सदन जो कि अधिक महत्वपूर्ण के सदस्यों का चुनाव अप्रत्यक्ष तरीके से होता था। जैसे वर्तमान समय में अगर आप देखेंगे तो राज्यसभा है चाहे राष्ट्रपति हो, इनका सबका चुनाव किस प्रकार होता है, किसी का प्रत्यक्ष होता है, किसी का अप्रत्यक्ष होता है। तो उसी प्रकार उस समय भी प्रावधान किया गया था। राजाओं को उच्च सदन के 40% तथा निम्न सदन के जो साथियों यहाँ पर आप देखेंगे तो 33% सदस्य मनोनीत करने का अधिकार था। किन को? राजाओं को। तो वर्तमान समय में भी साथियों राष्ट्रपति को लोकसभा और राज्यसभा में सदस्य मनोनीत करने का अधिकार है। इसके अंतर्गत भी धर्म जाति आधारित निर्वाचन प्रणाली को आगे भी जारी रखने की व्यवस्था की गई। अब साथियों ये आपके लिए काफ़ी महत्वपूर्ण जानकारी है कि वर्तमान समय में भी जो मनोनीत करने का आधार है वो अधिनियम 1935 को ही बनाया गया है। राज्य परिषद एक स्थायी सदन था जिसके एक तिहाई सदस्य प्रत्येक तीन साल के बाद चुने जाने थे, या तीन साल के बाद में क्या है साथियों, चुनना था एक तिहाई सदस्यों को। इसकी अधिकतम संख्या 260 होनी थी। इनमें से क्या है साथियों, यहाँ पर एक सौ छप्पन प्रांतों से चुने हुए प्रतिनिधि और अधिकतम 104 रियासतों के प्रतिनिधि होने थे, जिन्हें क्या है साथियों यहाँ पर संबंधित जो भी राजा होता था उस राजा को मनोनीत करना था इन सदस्यों को। उसके बाद में साथियों आप यहाँ पर देखेंगे संघीय सभा एक अस्थायी सदन था, इसका कार्यकाल पांच वर्ष निर्धारित था। अब साथियों आप मुझे ये बताइए कमेंट करके कि लोकसभा और राज्यसभा में से कौन सा सदन स्थायी है और कौन सा अस्थायी है। राज्यसभा का कार्यकाल कितने साल का होता है, कितने वर्ष का होता है, और लोकसभा का कार्यकाल कितने साल का होता है, और लोकसभा का कार्यकाल कितने समय तक बढ़ाया जा सकता है, या फिर साथियों अब तक कितनी बार लोकसभा का कार्यकाल बढ़ा है, वो आप कमेंट करके बताइए। बाकी साथियों आपको इस प्रकार की जानकारी पीडीएफ में मिल जाएगी और वीडियो लगातार देखते रहिए रिवीजन करने के लिए। तो यहाँ पर साथियों आप यहाँ पर देखेंगे सबसे पहले कि इसके सदस्यों में से 250 प्रांतों के और अधिकाधिक 125 सदस्य रियासतों के होने थे। रियासतों से संबंधित जो राजा है उसके द्वारा मनोनीत किए जाते थे, जबकि ब्रिटिश प्रांतों के सदस्य प्रांतीय विधान परिषदों द्वारा चुने जाते थे। संघीय सभा के सदस्य मंत्रियों के विरुद्ध अविश्वास प्रस्ताव नहीं ला सकते थे। संघीय बजट का पिचहत्तर प्रतिशत भाग ऐसा था जिस पर विधान मंडल मताधिकार का प्रयोग नहीं कर सकता था। अब साथियों ये आपके लिए काफ़ी महत्वपूर्ण जानकारी है। आशा करता हूँ साथियों ये जानकारी आपको अच्छी लगी होगी। अगर जानकारी अच्छी लगती है साथियों अपने दूसरे भाई बहनों तक इस वीडियो के लिंक को शेयर करें और इस वीडियो के बाद साथियों जो आपको पीपीटी मिलती है या पीडीएफ मिलती है जो रिवीजन करने के लिए, उसको ज़रूर शेयर कर दीजिए। दूसरे भाई बहनों का भी क्या है भला हो जाए या फिर उनको भी इस प्रकार की जानकारी मिल सके। अब साथियों मिलते हैं अगले वीडियो में एक नई उम्मीद, नए जोश और आशा की किरण के साथ। तब तक आप रिवीजन करते रहिए। धन्यवाद। जय हिंद, वंदे मातरम।